भारत बनाव इंग्लैंड के बीच खेले गए पहले वंडे मुकाबले में भारतिय टीम ने इंग्लैंड को 10 विकेट से शिकस्त देते हुए सीरीज में 1-0 से बड़त बना ली है आपको बता दे कि इस मुकाबले में भारती टीम ने इंग्लैंड को बुरी तरह से शिकस्त दी भारत ने पहले इंग्लैंड को मात्र 110 रनों पर ओल आउट कर दिया और उसके बाद 19 वे ओवर में ही 111 रनों के लक्ष को बिना विकेट गवाय ही हासिल कर लिया इस मैच में जहां जस्परीद बुम्रा ने अपनी गेनबाजी से कहर बर पाया तो वहीं रोहिच शर्मा का बल्ला भी इस मुकाबले में आग बरसाता हुआ देखा गिया आपको बता दे कि जस्परीद बुम्रा ने 6 विकेट निकालते हुए इंगलिश बल्लेबाजों की कमर तोड़ के रख दी तो वहीं रोहिच शर्मा ने भी 76 रनों की ताबर तोड़ पारी खेली जिसके बदौलत इंगलैंड के गेनबाज मैच में धराशाई नजर आए अब इसी मुकाबले में भारतिय स्टार जोडी रोहिच शर्मा और शिखर धवन ने एक कीरती मान अपने नाम दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि रोहिच शर्मा और शिखर धवन ने पहले वंडे मुखाबले में इंगलैंड के विरुध 114 रनों की नाबाज साज़दारी लगा कर वंडे क्रिकिट में 5000 रनों की साज़दारी पूरी कर ली है रोहिच शर्मा और शिखर धवन भारत के लिए साल 2013 से ही वंडे में ओपनिंग कर रही हैं दोनों ने एक साथ भारत के लिए कई मुखाबलों में पारी की शुरुवात की हैं दोनों के नाम कई शत्किय साज़दारी भी हैं अब इनी साज़दारियों के चलते रोहिच शर्मा और शिखर धवन ने वंडे में कुल 5000 रनों की साज़दारी पूरी कर ली है वंडे में 5000 रनों की साज़दारी करने वाली रोहिच शर्मा और शिखर धवन की दूसरी भारतिये और विश्व की चौथी जोडी बन गई हैं भारत की बात करें तो शिखर धवन और रोहिच शर्मा से पहले सचिन तंदुलकर और सौरव गांगली ने मिलकर वनडे क्रिकिट में 6,000 रनों से जादा की साज़ेदारी की इसके अलावा अगर विश्व की बात करें तो विश्व क्रिकिट में वनडे में सचिन तंदुलकर, सौरव गांगली, एडम गिलक्रिस्ट और मैथ्यू हीडिन जैसे दिगगत जोडी के अलावा शिखर धवन और रोहिच शर्मा की ऐसी चौथी जोडी बन गई है जिन्होंन इस जोडी ने कुल 5108 र intermitt नाए हैं, दोनों के सरवाधिक साज़दारी की बात करें तो वो 210 हैं, इन दोनों जोडिए ओसत 46.4 की रही है, जहां दोनों ने मिलकर 18 बार 100 से जादा की साज़दारी की है वहीं 15 बार इस जोड़ी ने 50 से जादा की साज़ेदारी की है आपको बता दे कि विश्व क्रिकेट में बतोर सलामी जोड़ी के रूप में सबसे जादा शत्की साज़ेदारी के सूची में रोहिच शर्मा और शिखर धवन की जोड़ी दूसरे स्थान पर आती है पहले पायदान पर एक बार फिर सौरफ गांगुली और सचिन तंदूलकर की जोड़ी है इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लियाब बने रही है वन इंडिया के साथ